नमस्कार मैं हूँ सोनिका और आप दिख रहे हो तब काल नियूस लाइफ महाराश्चित के विरार के एक हस्पतार में लगी आग की घटना को लेकर प्रधान मंत्री मोदी ने शोग जताया है इस घटना में 13 कोविट मरीजों के मौत हो गई है प्रधान मंत्री कार्या लेकी और से ट्वीट कर पीडित परिवारों का मौज़ा देने की घोशना की गई है ट्वीट के मुताबित प्रधान मंत्री राष्टिय रहत कोश से इस घटनात में जान कवाचु के मरीजों के परिवार को 2-2 लाक रुपे दिये जाएंगी वही घटना में गंभी रुप से घायल मरीजों के परिवार को 50,000 रुपे का मौज़ा दिया जाएंगा बता दे की विरार के विजेव अललव अस्पताल में गुरवार देर राथ आग लग गई थी आग यहाँ पर इंटेंसिव केर यूनिट में लगी थी जिसके चलते 13 कोविड मरीजों की जान चली गई अस्पतालों के एक शिर्ष अधिकारी ने बताए कि यह घटना के वक्त करिप 90 मरीज भरती थे आग लगने के बाद मरीजों और मेडिकल स्टाफ के भीच हंगामा मज गया अस्पताल के स्टाफ ने तुरंद मरीजों को दूसरे अस्पताल में शिफ्ट किया कुछ लोगों ने दावा किया था कि अस्पताल में घटना के वक्त कोई डॉक्तर मौजू दी नहीं था अंदर जानेगा कुछ चांसी नगत, कुछ मोकाई नहीं था अंदर जानेगा, भूद धुआ आ रहा था अंदर से, वहापे दो नर्स थी खाली, दो ती नर्स थी और एक भी डॉक्टर नहीं था हुआपे, बाद में फायर बेगर ने आदे घंटे के बाद आग गुजाई, लेकिन इतना धुआ था कि अंदर कोई घुसने स्वाए, तुर भी हम लोग नीचे जुक के अंदर घुसे, तो देखा तो आट से दस बोड़ी अंदर मरी भी पाई हम लोग ने, और आश्पिरल का खुद का, फायर का कुछ भी सोई नहीं था,